हाँ, तो जैसा कि अ, निधि दीदी ने बताया, मेरा नाम अ, Shashi Sharma है और अ, फिलहाल मैं राजकीय कन्या महाविद्यालय भीलवाड़ा में अ, प्रोफेसर के पद पे कार्यरत हूँ। आहार एवं पोषण अ, मेरा सब्जेक्ट ऑफ स्पेशलाई स्पेशलाइजेशन है। अ, परिवार में हस्बैंड, एक अ, बेटा, सास ससुर हैं और हस्बैंड जो है वो भारतीय पुलिस सेवा में है और वर्तमान में भीलवाड़ा में ही पदस्थापित हैं। बेटा बीटेक करने के पश्चात जॉब पाने के लिए कंपटीशन में तैयारी कर रहा है और अ, मैं नाइन्थ बैच से मॉर्निंग सेशन अटेंड कर रही हूँ और अ, ये जो जून माह मंथ था उसी में मैंने यूएचवी वन और टू वर्कशॉप ऑनलाइन मोड से की हैं और अ, जून में ही एक और यूएचवी वन वर्कशॉप अटेंड कर चुकी हूँ। इस तरह से दो यूएचवी वन वर्कशॉप हो गई हैं और दूसरी वर्कशॉप पैनलिस्ट के रूप में ज्वाइन की थी। तो क्योंकि अ, जून में समर वेकेशंस थे, मेरे पास में समय था, इसलिए मैंने अ, उस समय का सदुपयोग किया और लगभग मेरा पूरा ही समय यूएचवी में और इसके वर्कशॉप में उसको समझने में अ, अ, जाता रहा है। इसका मुझे अ, भरपूर फायदा हुआ और स्वयं में मैं काफी परिमार्जन देख पा रही हूँ। शेयरिंग के अ, जो सेकंड और थर्ड पॉइंट है, जिसमें कहा है कि अभ्यास एक और दो से क्या समझ बनी, अ, और दूसरा अभी कितने स्टेप्स को साफ-साफ अ, स्वयं में देख पाते हैं, तो ये अ, दोनों ही पॉइंट मैं एक साथ ही रखने जा रही हूँ। अ, सबसे पहले अभ्यास एक की बात करते हैं। उसमें पहले पहला जो स्टेप है वो मुझे सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण लगता है, जिसमें कहा गया है कि सजगता के साथ अपनी कल्पनाशीलता यानी भाव, विचार और आशा को देखने का अभ्यास करना है और कहा है कि ऑब्जर्व करते समय कोई प्रतिक्रिया नहीं करनी है। ये जो बात है कोई प्रतिक्रिया नहीं करनी है, ये मैं आरंभ में समझ ही नहीं पाती थी और जब ये बात समझ में आई कि शुद्ध दृष्टा रूप में अपने अ, कल्पनाशीलता को देखना है, और ये जब हो पाया, अ, बहुत कम बार हो पाता है लेकिन जब होता है तो मुझे समझ में आता है कि ये पहला स्टेप कितना महत्वपूर्ण है और ये अ, इसके द्वारा हमसे क्या अभ्यास करवाने की का प्रयास किया जा, जा रहा है। तो इस संदर्भ में कहूँ तो जब मेरे भाव बिगड़ते थे तब मेरा ध्यान जाता था, परंतु क्योंकि वह स्वीकार्य नहीं होता था इसलिए तुरंत ही विचारों द्वारा मैं उसे ठीक करने में लग जाती थी और जितना प्रयास करती मेरे भाव उतने ही अधिक बिगड़ते नजर आते। यह सिलसिला कई दिन चला। शायद स्टेप सेकंड और थर्ड डिस्कस होने तक। तब एक दिन गोपाल भैया ने समझाया कि भाव को देखना है एज it is, बिना प्रतिक्रिया किए। तब स्टेप वन का असली उद्देश्य समझ आया और उस दिन से अब तक अपने भावों को बिना प्रतिक्रिया किए देखने का प्रयास कर रही हूँ, यानी शुद्ध दृष्टा के रूप में, और इसके अप्रत्याशित रूप से सकारात्मक परिणाम भी मिले। उसके बाद दूसरी बात जिस पर ध्यान गया वह थी कि मैं भावों पर, मेरे भावों पर ध्यान तभी जाता था जब प्रतिकूल परिस्थितियाँ होती थी, परंतु यह समझ आया कि स्वीकृति के भावों को भी शुद्ध दृष्टा के रूप में देखना है, एज it is, बिना प्रतिक्रिया के। यहाँ दिखा कि अनुकूल भाव होने पर उसके आस्वादन में ही पूरे डूब जाते हैं। अब अनुकूल परिस्थितियों में भी भावों को बिना प्रतिक्रिया के देखने का प्रयास कर रही हूँ। तीसरी बात जिस पर ध्यान गया कि मैं भावों पर ही ज्यादा ध्यान दे रही थी, विचार और आशा पर मेरा ध्यान नहीं जा रहा था। एक दिन जब यह रियलाइज हुआ और विचारों आशाओं पर ध्यान गया तो सोचा कि जो विचार और आशाएँ बनी हुई हैं इनका कारण क्या है। गहराई से देखने पर कई ऐसे संस्कार दिखाई दिए जिन पर पहले मेरा ध्यान नहीं गया था। तो इस प्रकार पहले चरण से संबंधित कई स्पष्टताएँ मुझमें बनी, परंतु सजगता उतनी नहीं बन पा रही है, क्योंकि जैसे जैसे आगे के स्टेप्स डिस्कस होते उन पर ध्यान चला जाता और स्टेप्स के बीच की एक सूत्रता छूट छूट जाती थी। दूसरे अभ्यास के समय पहले स्टेप्स का जो अभ्यास होता था वो गायब हो जाता था और अन्य चरणों के अभ्यास और समय समझ बढ़ाने पर फोकस हो जाता था। परंतु जब से ये अभ्यास वन और अभ्यास टू समाप्त हुआ है, तब से मैंने शुरू से अभ्यास वन के स्टेप्स करने शुरू कर दिए हैं और तब से जो समझ बनी है सजगता के साथ उसका अभ्यास करने का प्रयास कर रही हूँ और ये देख पा रही हूँ कि इस दिशा में बहुत काम शेष है। लेकिन साथ ही नाइन्थ बैच और टेंथ बैच के बीच में जो मेरा परिमार्जन हुआ है, बेटरमेंट हुआ है, उसको भी देख पा रही हूँ। अब अभ्यास एक के सेकंड और थर्ड स्टेप की बात करूँ तो इसके अनुसार सहज भावों को बहुत स्पष्टता से देख पाती हूँ और ऐसा होने पर आराम में रहती हूँ। पहले जहाँ संबंध के स्नेह के भाव नहीं होते थे, फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स के साथ, वहाँ स्नेह का भाव बनने लगा है और व्यवहार में भी उसका प्रभाव आया है और साथ ही मैं सुख और आराम भी अनुभव करती हूँ।
फोर्थ स्टेप की बात करूँ तो जिन परिस्थितियों में मेरे भाव बिगड़ते थे, इस समझ के साथ कि मेरे भावों का निर्णय मैं लेती हूँ, उन्हीं परिस्थितियों में मेरे भाव स्थिर रह पाते हैं। फिर अभी भी अचानक कोई परिस्थिति आने पर प्रतिक्रिया कर जाती हूँ, तुरंत वैसे ही जैसे पहले किया करती थी, और फिर जैसे ही प्रतिक्रिया हो जाती है तो ध्यान आता है कि ये तो काम मैं कर चुकी हूँ। इसके अलावा बहुत सी परिस्थितियाँ ऐसी हैं जहाँ मुझे पता है कि संस्कार गहरे होने के कारण अपने भाव स्थिर नहीं रख पाऊँगी। ऐसी परिस्थितियों से बचती हूँ, या कहूँ कि अपने इर्द गिर्द अनुकूल वातावरण बना लिया है। इस पर भी बहुत कार्य करना शेष है। फिफ्थ स्टेप के अनुसार यह बहुत अच्छी तरह स्पष्ट हुआ है कि अधिकतर निर्णय मान्यता संस्कार पर आधारित होते हैं। उनके स्थान पर सही समझ के आधार पर निर्णय लेने का प्रयास करती हूँ। कभी नहीं कर पाती हूँ तो उसे छोड़ देती हूँ, क्योंकि जब विचारों से यानी तर्कपूर्वक भावों को सही करने जाती हूँ तो अंतर्विरोध बढ़ जाता है। इसलिए समझ बढ़ाने के लिए निरंतर प्रयास करना है, यह संकल्प बना है। सिक्स्थ स्टेप में यह तो बहुत स्पष्ट है कि संबंध व्यवस्था और सहअस्तित्व के भाव ही सहज स्वीकार्य होते हैं। ये भाव समझ के साथ ही स्थिर होंगे, यह दिखता है, और इसीलिए समझ की दिशा में अभ्यास करने के लिए, मेहनत करने के लिए निष्ठा और संकल्प और गहरा होता है। ये मैं अपने आप में देख पा रही हूँ। सेवंथ स्टेप के लिए कहूँगी कि हर क्षण निर्णय पूर्वक अपने भाव संबंध व्यवस्था और सह अस्तित्व के अर्थ में सुनिश्चित करके ही मैं निरंतर सुखी रह पाऊँगी। इस कल्पना से ही रोमांच होता है, परंतु इसके लिए बहुत मेहनत करनी होगी, यह दिखता है। इस बात से पहले घबराहट होती थी कि कब होगा, कैसे होगा, कैसे कर पाऊँगी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। आशंकाएँ कम हुई हैं और विश्वास प्रबल हुआ है। इस प्रकार से ये अभ्यास वन के मेरे अब तक का ऑब्जर्वेशन और मूल्यांकन है। अभ्यास दो पर आती हूँ। इसके प्रथम स्टेप में मैं शरीर, मैं और शरीर अलग-अलग इकाइयाँ हैं, यह स्पष्टता बनी है।
परंतु यह सजगता निरंतर रूप से नहीं रहती है। फिर भी कहूँगी कि पहले की तुलना में बेहतर स्थिति है। इसी प्रकार तीव्र संवेदना होने पर स्टेप टू पर ध्यान जाता है कि आवश्यकता होने पर मैं शरीर के साथ सूचनाओं का आदान प्रदान करती हूँ। और कई बार ऐसी स्थिति में हो, जैसे तेज दर्द होना या भूख लगना या तेज आवाज होने पर लगता है, जब इन पर प्रतिक्रिया होती है तो ध्यान जाता है कि तो मैं सोचती हूँ कि मैंने इन संवेदनाओं को पढ़ने का निर्णय कब लिया, ये संवेदनाएँ हैं ही इतनी तीव्र कि ध्यान जाता ही है। तो अभी इस चीज में थोड़ा समझना शेष है, स्पष्टता शेष आनी शेष है। फोर्थ स्टेप करने में भी मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है। प्रयास पूर्वक ही देख पाती हूँ कि मैं संवेदना नहीं हूँ, संवेदना में नहीं हूँ, और ऐसा प्रयास मैं करने की मतलब अभ्यास करने की कोशिश करती हूँ। और सामान्यतया ये अभ्यास मैं अपनी शारीरिक परेशानियों के साथ करती हूँ। पहले स्वास्थ्य से संबंधित जिन इश्यूज को लेकर मैं परेशान रहती थी वो काफी रिजॉल्व हुई हैं और मैं आराम भी महसूस कर पा रही हूँ। फिफ्थ स्टेप पर भी मेरा ध्यान पहले प्रतिकूल संवेदनाओं के समय अधिक जाता था। अब जिन संवेदनाओं से मैं सुखी होने का प्रयास करती थी उस सुख की क्षणिकता का एहसास होता है, परंतु उनसे अभी भी सुख पाने की आशा अपेक्षाएँ बनी हुई हैं, क्योंकि इन एक्साइटमेंट के बिना रहना आता नहीं। तो जब इनसे दूरी बना लेती हूँ तो कुछ दिन में घबरा जाती हूँ और फिर संवेदनाओं से सुखी होने का कार्यक्रम बना लेती हूँ। अभी त्रिशंकु वाली स्टेज में हूँ, इसलिए कभी-कभी यह स्थिति बहुत विचलित भी कर देती है। सिक्स स्टेप के बारे में पहले जिक्र कर चुकी हूँ कि बाहरी परिस्थिति का आकलन करके समझ के आधार पर भाव सुनिश्चित कर लिए तो प्रतिक्रिया नहीं होती। आकस्मिक परिस्थितियों में संस्कार काम कर जाते हैं और सोचूं समझूं उससे पहले प्रतिक्रिया हो जाती है। बाद में ध्यान आता है कि ये सब क्या हुआ, कैसे हुआ और क्यों हुआ। सेवंथ स्टेप पर अभी फोकस नहीं कर पा रही हूँ। कभी अस्तित्व व्यापक या शून्य की चर्चा होती है तब ध्यान ध्यान जाता है, लेकिन जब भी यह ध्यान जाता है तो बहुत आंदोलित और उत्सवित होती हूँ। इस प्रकार सार रूप में कहूँ तो मुझमें काफी स्पष्ट स्पष्टता तो बनी है, पर अभ्यास में कभी कोई बिंदु छूट जाता है, कभी कोई, इसलिए विचारों में कभी-कभी बहुत उथल-पुथल होने लगती है और मैं होश खो बैठती हूँ।
कभी-कभी ये अवस्था बहुत दिनों तक रहती है और कभी जल्दी ही होश में आ भी जाती हूँ। आगे का जो पॉइंट है शेयरिंग का, कि सुख स्वभाव है या प्रभाव, इस बिंदु पर स्पष्टता के साथ सही समझ सुनिश्चित करने के लिए प्रयास कर रही हूँ। पहले जो संवेदनाओं से सुखी होने के कार्यक्रम रहते थे उनमें कमी आई है। आवश्यक दैनिक कार्यों के अतिरिक्त समझ बढ़ाने का कार्यक्रम ही चलता रहता है, उसी से संबंधित गतिविधियाँ होती है। तो चाहे मैं वीडियो सुन रही होती हूँ, चाहे मैं नोट्स बना रही होती हूँ, चाहे मैं अभ्यास कर रही होती हूँ, चाहे मैं अपनी फ्रेंड से, अपनी सिस्टर से बात कर रही होती हूँ, चाहे मैं अपने बेटे से बात कर रही होती हूँ, या इस तरह से, या मीटिंग्स अटेंड कर रही होती हूँ, तो अब देख पाती हूँ कि पूरे दिन का अधिकतर समय जो है वो समझ को बढ़ाने के लिए लगने लगा है। कमिटमेंट्स के बारे में बात करूँ तो जैसा कि अभी मैंने बताया कि अ, दीदी वो शेयरिंग वाले पॉइंट्स रख देंगे। अ, मतलब एक दिन के मेरे ख्याल से तीन चार घंटे अ, मेरे अ, समझने के लिए अ, लगते हैं। और कमिटमेंट में अ, मैं वॉलंटियरिंग के लिए अपनी सहमति मैंने दे दी है, अ, और इसके संदर्भ में मीटिंग्स अटेंड करती हूँ। छोटा-छोटा काम जो मुझे दिया जाता है जैसे रजिस्ट्रेशन का, एफएक्यूज का, ये जब समय मिलता है मैं अ, करने की सहमति देती हूँ और एक आधा बार किया भी है। और इसी दिशा में अ, अभी आगे के कार्य और कर रही हूँ। और वीडियो सुन सुन के अ, उनको प्रेजेंट करने की तैयारी भी कर रही हूँ, नोट्स बनाती हूँ और कहीं कहीं अपने अ, दोस्तों के बीच में उनको शेयर भी करती हूँ। तो ये अब तक का मेरा काम चल रहा है और इसी प्रयास में लगी हुई हूँ। इसी के साथ अ, मैं कृतज्ञता ज्ञापित करना कैसे भूल सकती हूँ आप सभी प्रबोधकों का और यूएचवी का, और कि इसने मेरी समझ को बढ़ाने में, मेरी अ, जीवन का जो लक्ष्य है वो मुझे पकड़ाने में, और अ, बहुत सारी चीजों, अ, समस्याएँ जो कि समाधान अ, जिनका मेरे पास में नहीं था, उनका समाधान मुझ तक पहुँचाने में जो सहयोग दिया है उसके लिए अ, मतलब कृतज्ञता शब्द बहुत छोटा है, लेकिन उसके पीछे के भाव बहुत गहरे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दीदी।
जी, धन्यवाद दीदी आपकी शेयरिंग के लिए। दीदी, अभी शर्मिला दीदी से आपके बारे में सुनते हैं। शर्मिला दीदी।
जी जी नमस्ते नमस्ते शशि शशि जी।
नमस्ते दीदी।
नमस्ते। बहुत अच्छी लगी आपकी शेयरिंग। बहुत ही ईमानदारी से आपने अपने अंदर जो आप देख रहे हैं उसको वैसे के वैसे बताया है और यही है करने का काम। आ, मैंने आपकी शेयरिंग पहले भी सुनी है और उस समय भी मुझे लगा था कि आपने बहुत ईमानदारी से और बहुत सिंसियरिटी के साथ आपने ये देखने का प्रयास किया था और अभी भी मुझे लगा कि बहुत सिंसियरिटी से आप काम कर रहे हो, बहुत अ, अ, ना प्रयास कर रहे हो इसमें अपने अंदर कंटिन्यू रखने का, देखने का। और जो आपने मेंशन किया, आपने ग्रोथ भी अपने में देखी, कैसे जो आपने सही कहा कि जो फर्स्ट स्टेप है वही सबसे महत्वपूर्ण है और वही एक तरह से अ, ऐसा स्टेप है जिस पर हम बार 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 वापस जाते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली वो जो शुद्ध दृष्टा से देखने वाली बात है, जब हम वहाँ से देख रहे होते हैं तो रिएक्शन होता ही नहीं है। अगर रिएक्शन है तो दिख जाना चाहिए कि हम अभी वहाँ से नहीं देख रहे, वरना रिएक्शन होता ही नहीं।
जी।
हम आराम में ही रहते हैं, देखते हुए आराम में रहना। और यही वो कारण है जिसके कारण अब जो आप पहले बता रहे थे कि बेचैनी होती थी, कब होगा कैसे होगा, वो बेचैनी खत्म हो गई, क्योंकि जब आप शुद्ध दृष्टा से देख रहे हैं उसका आराम भी आपको मिल रहा है, तो फिर वो बेचैनी हटी गई। वो बेचैनी एक तरह से एक रिएक्शन था, वहाँ से देख नहीं रहे थे तब।
जी।
तो आपने बहुत अच्छे से हर बात को रखा और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आप वॉलंटियरिंग भी कर रहे हैं, ऐसे ही करते रहिए, आपका काम आगे बढ़ाते रहिए, अपने अंदर ऑब्जर्वेशन। बहुत बहुत बधाई और बहुत शुभकामनाएँ आपको।
बहुत बहुत धन्यवाद दीदी। Thank you, thank you so much.